Hello दोस्तों, Physics Wonderland यूट्यूब चैनल पर आपका फिर से स्वागत है। लास्ट लेक्चर, लास्ट वीडियो जो हमारा था उसमें Dimensions के बारे में हमने डिस्कशन किया था कि कैसे हम Dimensions सॉल्व करते हैं physical quantities की। आज उसी को हम थोड़ा आगे बढ़ाएंगे, Dimensions ही सॉल्व करेंगे। यदि आपको कोई फॉर्मूला दिया हुआ है तो उससे हम कैसे Dimensions फाइंड आउट करते हैं, तो एक दो प्रॉब्लम बता देते हैं, फिर उससे आगे और हम सॉल्व करेंगे। तो वही टॉपिक कौन सा है, Dimensions. Dimensions. अब कुछ Dimensions हमने निकाली थी लास्ट लेक्चर में, आप देख सकते हैं। तो जैसे फार्मूला बेस्ड Dimensions कैसे निकालें, तो मान लो फार्मूला दिया हुआ है F equals to G M one M two upon R square, ये फॉर्मूला गिवन है, दिया हुआ है, ठीक है। F बराबर G M one M two upon R square, जहाँ पर F है वो फोर्स है, बल है, किसको बता रहा है, बल को। G है यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, यानी कि सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक। एम वन एम टू द्रव्यमान है, मास है, और आर उन दोनों पिंडों के बीच की दूरी है, और इस बल को बोलते हैं गुरुत्वाकर्षण बल, ठीक है। तो यहाँ पर हमें पूछा गया है कि जो G है इसकी Dimensions क्या होगी, इसकी विमा क्या होगी, यानी कि G की, इस सूत्र से हमें निकालना। यदि सूत्र से भी हमें निकालना आ जाएगा तो फिर काफ़ी हम प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि फॉर्मूला यदि हमें पता होगा तो उससे निकाल सकते हैं। तो हमें यहाँ पर G की Dimensions निकालनी है, जो क्या है, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक है। तो सबसे पहले G को हम सॉल्व करेंगे, तो इसको इधर गुणा करूँ तो आएगा F R square equals to G M one M two, ये आ गया। G निकालना तो इसका इधर भाग चला जाएगा, तो G बराबर आ जाएगा F R square upon M one M two के बराबर। अब F बल है, R दूरी है, एम वन और एम टू दोनों द्रव्यमान है, तो इनकी विमा लिखनी है। तो इनकी विमा लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ी थी, बल की क्या थी विमा, M one L one T minus two, दूरी की थी M zero L one T zero की पावर टू, भाग में द्रव्यमान की विमा थी मास की M one L zero T zero, और इसकी विमा, ये भी मास है द्रव्यमान है, तो इसकी भी M one L zero T zero. अब देखिए यहाँ पर इसकी घात दो है तो इसको अंदर गुणा कर देंगे, तो आगे क्या आ जाएगा, आगे आएगा G इक्वल्स टू आ जाएगा, ये क्या है M one L one T minus two, और इसको मैं गुणा कर दूं अंदर तो जीरो से को दो से गुणा करेंगे जीरो, यहाँ दो आ जाएगा, यहाँ भी जीरो आ जाएगा, तो आ जाएगा M zero L two T zero. भाग में इन दोनों पावर को मैं ऐड कर दूं, एम को एम के साथ में, एल को एल के साथ में और टी को टी के साथ में, तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा एम की पावर टू, एल की पावर जीरो, टी की पावर जीरो।
अब इन दोनों की पावर्स हैं उनको भी हम ऐड कर दें, जोड़ दें, तो g इक्वल्स टू आ जाएगा m one plus zero one हो गया, एल कितना हो गया वन प्लस टू थ्री हो गया, t minus two zero minus two हो गया, और भाग में क्या है m two L zero T zero, ये आ गया। अब इसको ऊपर लेके जाएंगे तो वही सिस्टम आपका जो पीछे हमने किया था उसी का उपयोग यहाँ पर हम करेंगे। तो क्या आएगा देखिए, आगे आएगा रिजल्ट जी इक्वल्स टू, इसको ऊपर लेके जाएं तो प्लस का क्या हो जाएगा माइनस, तो m की पावर वन, l की पावर थ्री, t की पावर माइनस टू, और ये ऊपर जा कर के क्या आ जाएगा m की पावर माइनस टू, l की पावर जीरो, t की पावर जीरो। अब इनकी पावर को भी हम जोड़ दें, ऐड कर दें, तो g की विमा आ जाएगी हमारे पास m वन माइनस टू तो माइनस वन बच गया, दो माइनस सॉरी वन माइनस टू कितना बच जाएगा माइनस वन, एल की पावर कितनी बच जाएगी थ्री प्लस जीरो तो थ्री, टी की पावर माइनस टू। ये किसकी विमा आ गई, ये सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक जी की विमा। तो इस सूत्र का उपयोग करते हुए हम विमा ज्ञात कर सकते हैं। यदि हमें सूत्र याद है, यदि उनका फॉर्मूला याद है, मात्रक याद नहीं है, तो इस सहायता, इसकी सहायता से इसी प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, विमाएं ज्ञात कर सकते हैं। अब आगे हमने जब लास्ट लेक्चर पढ़ा था उसमें एम एल टी की विमा का ही उपयोग किया था। किसका, एम एल टी यानी कि लंबाई, द्रव्यमान और समय की विमा का उपयोग किया था। अब हम धारा की जो विमा है उसका भी उपयोग आज करेंगे और कुछ विमाएं ज्ञात करेंगे। तो देखिए जो धारा है, विद्युत धारा या करंट, उसकी विमा बताई थी आपको, क्या थी उसकी विमा थी M zero L zero T zero A one, ये विमा थी। अब हम आज कुछ विमाएं निकालेंगे जिसमें इसका उपयोग होने वाला है, यानी कि धारा का उपयोग भी होगा आपका। कैसे होगा वो हम यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले हम निकालते हैं चार्ज। किसकी विमा निकालते हैं, चार्ज, आवेश की विमा। तो आवेश की विमा क्या होगी, तो आवेश को Q से रिप्रेजेंट किया जाता है और इसका सूत्र होता है I इंटू ए, या फिर हम सॉरी I इंटू टी। क्या सूत्र होगा, I इंटू टी। आई क्या है, करंट है, और टी क्या है, समय। तो आवेश आपने पढ़ा होगा I बराबर क्या होता है, Q अपॉन टी। तो इसको वज्र गुणा कर दूं तो Q बराबर क्या आ जाएगा, I इंटू टी। तो आवेश का सूत्र हो गया धारा गुणा समय। अब धारा की विमा आप ऊपर लिखी हुई है तो Q बराबर कितना आ जाएगा, धारा की विमा लिख दीजिए M zero L zero T one, sorry T zero है, टी कितना है जीरो, ए वन है, और स्मॉल टी रिप्रेजेंट कर रहा है समय को, और समय की विमा कितनी है M zero L zero T one, और ए नहीं होगा तो ए जीरो।
अब वही सिस्टम है, क्या कर दें, पावर को ऐड कर दें, तो क्या आ जाएगा, Q बराबर आ जाएगा M zero plus zero zero हो गया, L zero plus zero zero हो गया, T zero plus one one हो गया, A one plus zero one. ये किसकी विमा आ गई, ये आवेश की चार्ज की विमा आ गई। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ चार्ज की विमा हमारे पास कितनी आई है, M zero L zero T one A one. ये किसकी विमा आ गई, हमारे पास जो डायमेंशन आई है वो चार्ज की डायमेंशन आ गई। अब हम इनका यूज करेंगे, कैसे करेंगे वो हम यहाँ पर देखेंगे आज के लेक्चर में। तो देखिए, सबसे पहले मैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की विमा निकालना चाह रहा हूँ। किसकी, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल विद्युत विभव, किसकी, विद्युत विभव, इसकी विमा। तो विद्युत विभव का सूत्र होता है V बराबर W अपॉन Q। क्या होता है, V से रिप्रेजेंट करते हैं, वर्क डन W वर्क हो गया, Q चार्ज हो गया। किसी आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक हम लेकर के जाते हैं तो उन दोनों बिंदुओं के बीच में जो अंतर होता है उसको विभवांतर कहते हैं। विभव का जो अंतर होता है उसको विभवांतर। और यदि आपका आवेश अनंत पर रखा हुआ हो, कहाँ पर रखा हुआ हो, अनंत पर, तो अनंत के ऊपर विभव को शून्य माना जाता है। तो अनंत से किसी बिंदु पर किसी विद्युत क्षेत्र में लेके आएंगे तो वही जो विभवांतर होगा वो विभव कहलाएगा। तो V बराबर W अपॉन Q। W क्या है, कार्य है। कार्य की विमा हमें पता थी M one L two T minus two. ये किसकी विमा थी, कार्य की विमा थी। आवेश की अभी अभी हमने लिखी है, ये सोल्व की है, कितनी है, M zero L zero T one A one. अब वही प्रक्रिया वही है, इसको ऊपर लेके जाएंगे, प्लस वाला माइनस में हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा, V इक्वल्स टू आ जाएगा m की पावर वन एल की power two T minus two into में ये ऊपर चला जाएगा तो ये आ जाएगा M zero L zero T की पावर माइनस वन ए की पावर माइनस वन। अब क्या करना है, अब आगे इनकी पावर को ऐड करना है। तो सोल्व करने का तरीका होना चाहिए कि एक सिस्टम वही चल रहा है, बार बार सिस्टम वही चल रहा है, लेकिन इनके फॉर्मूले यदि याद हैं और डायमेंशन, चार डायमेंशन हमें याद हैं, तो उन्हीं का उपयोग करते हुए हम इनको सॉल्व करते जाएंगे। कैसे, हमने कार्य पहले ही निकाली थी इसकी विमा, आवेश की नहीं पता, आज निकाल ली। तो आवेश की हमें यदि धारा की विमा पता है, ठीक है, तो आवेश का सूत्र पता है, सूत्र से हमने आवेश की विमा निकाल ली। तो इनका ऐसे ही हम उपयोग करते हैं। तो यहाँ पर अब पावर को ऐड करेंगे तो क्या आएगा, m की पावर वन प्लस जीरो तो कितना आ गया एम वन, एल की पावर टू प्लस जीरो तो एल की पावर टू, टी की power minus two minus one तो माइनस थ्री, ए की पावर माइनस वन।
ये आ गया। यहाँ पर ए नहीं है, इसका मतलब क्या है, यहाँ पर ऐसे लिख सकते हैं हम ए की पावर जीरो, और यदि नहीं है तो भी आपका ऐसे लिखा जाएगा कि ए की पावर कितनी है, यहाँ पर जीरो के इक्वल ही है। यदि पावर होती तो यहाँ पर लिखी जाती है आपकी। तो यहाँ पर ये आ गया विद्युत विभव जो है उसकी विमा, इसको भी मैं लिख देता हूँ, उपयोग होगी अभी आप। यहाँ पर हमारे पास M one L two T minus three A minus one, ये किसकी है, विभव की विमा हमने निकाली, विद्युत विभव। अब आगे हम और विमा निकालेंगे, ठीक है, जिसमें धारा का उपयोग भी हो रहा है। किसका उपयोग हो रहा है, धारा का। जो लास्ट लेक्चर था उसमें हमने लंबाई, द्रव्यमान और समय की जो विमा है उनका उपयोग किया था। आज हम जो उपयोग कर रहे हैं उसमें देखिए एम्पियर आ रहा है, ए का मीन्स क्या है, एम्पियर विद्युत धारा उपयोग में ले रहे हैं। अब हाँ आगे इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड यानी कि विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र। अब विद्युत क्षेत्र ई से रिप्रेजेंट करते हैं, इसका सूत्र होता है एफ अपॉन क्यू। क्या सूत्र होता है, एफ अपॉन क्यू। एफ बल है, क्यू आवेश, तो बल की विमा M one L one T minus two, और आवेश की विमा क्या है, ये लिखी हुई M zero L zero T one A one, ये हो गई। इसको ऊपर लेके जाएंगे, प्रक्रिया वही चलेगी, तो ई बराबर कितना जाएगा, एम की पावर वन, एल की पावर वन, टी की पावर माइनस टू, ऊपर लेके जाएंगे तो प्लस वाला ऊपर जा करके माइनस हो जाएगा, तो M zero L zero T की पावर माइनस वन, ए की पावर माइनस वन। अब जो इनकी पावर है, जो घात है, उनको ऐड कर देंगे, जोड़ देंगे, तो क्या जाएगा, M one plus zero one, L one plus zero, sorry one plus zero है तो वन आएगा, टी की power minus two minus one तो माइनस थ्री, ए की पावर माइनस वन। ये किसकी आ गई, ये विमा हमारे पास आ गई किसकी, विद्युत क्षेत्र की। किसकी विमा निकाल ली हमने, विद्युत क्षेत्र की विमा। इसको भी मैं साइड में लिख देता हूँ, आगे यूज हो तो। विद्युत क्षेत्र की विमा हमारे पास कितनी आई, ई बराबर आई है M one L one T minus three A minus one. यहाँ तक क्लियर। तो अब तीनों में ही देखिए, यहाँ पर जो तीन विमाएं हमारे पास लिखी हुई हैं, तीनों में ही विद्युत धारा का उपयोग हो रहा है। किसका उपयोग हो रहा है, विद्युत धारा का उपयोग हो रहा है। जबकि लास्ट लेक्चर आप देखोगे तो उसमें विद्युत धारा का उपयोग आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि हम उसमें हमने एम एल टी का ही उपयोग किया था। आज हम धारा का भी उपयोग कर रहे हैं। आगे देखिए, एक फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला क्या है, फाई इक्वल्स टू क्यू अपॉन अपसाइलन, पहले इससे पहले हम सॉल्व करते हैं। एफ इक्वल्स टू होता है F equals to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. ये फॉर्मूला है। ये जो फोर पाई है इसकी कोई विमा नहीं होगी, ये नियत राशि है, इसकी विमा नहीं होगी। ये आवेश है, क्यू वन क्यू टू आवेश है, आर दूरी है और एफ है बल, ठीक है। हमें अपसाइलन जीरो की Dimension निकालनी है। अभी जैसे सूत्र निकाला था जी की Dimension विमा हमने निकाली थी, वैसे ही अपसाइलन जीरो की विमा हमें निकालनी है। अपसाइलन जीरो क्या है? निर्वात की, किसकी? निर्वात की विद्युतशीलता। इसको क्या बोलते हैं? निर्वात की विद्युतशीलता, निर्वात की विद्युतशीलता, परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस। क्या बोलते हैं? परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस, यानी कि निर्वात की विद्युतशीलता, ठीक है। तो अपसाइलन जीरो का मान हमें यहाँ पर विमा हमें Dimension ज्ञात करनी है, तो इसको सोल्व करें तो सोल्व करें, इसको इधर वज्र गुणा करें तो अपसाइलन जीरो को मैं लिख रहा हूँ तो आ जाएगा F R square upon Q one Q two. Four pi हमें यूज नहीं करना क्योंकि इसकी कोई विमा नहीं है, और लिखना चाहो तो यहाँ पर फोर पाई आ जाएगा, लेकिन इसकी कोई विमा नहीं है, और इसकी विमा नहीं तो हमें लिखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यहाँ पर हमें कोई वैल्यू नहीं निकालनी, हमें यहाँ विमा निकालनी है, Dimension निकालनी है। तो इनकी जब विमा नहीं है तो इनका उपयोग हम न करें तो और अच्छा रहेगा, टाइम बचेगा। बाकी लिख सकते हैं तो अपसाइलन जीरो बराबर, इसकी विमा नहीं तो इसको छोड़ रहे हैं, बल की विमा क्या होती है M one L one T minus two, R दूरी है, दूरी की विमा M zero L one T zero की पावर दो हो गई। आवेश की विमा देखिए यहाँ पर लिखी हुई है, कितनी लिखी हुई है, M zero L zero T one A one, और ये भी आवेश है, इसकी विमा भी कितनी हो जाएगी M zero L zero T one A one, ये हो जाएगी। अब इसको सोल्व करना है, सोल्व करने का वही मेथड है, इनकी पावर पहले तो इसको गुणा कर दो इसके साथ में, तो क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा एम की पावर वन, एल की पावर वन, टी की पावर माइनस टू, इसको गुणा करेंगे तो ये आएगा एम की पावर जीरो, एल की पावर टू, टी की पावर जीरो। अब इन दोनों को भी मैं इनके साथ में ऊपर लेके जा रहा हूँ तो क्या आ जाएगा, इसको ऊपर लेके जाएंगे तो आएगा M zero L zero T की पावर वन, ए की पावर वन, यानी कि इसको ऊपर लेके गए। अब यहाँ प्लस है तो ऊपर जाके क्या होगा माइनस, तो यहाँ क्या आ जाएगा माइनस वन और यहाँ पर भी माइनस वन। ऐसे इसको भी लिखूँ तो क्या लिख दें M zero L zero T one A one, लेकिन देखिए यहाँ प्लस है, ऊपर जा कर के क्या हो जाएगा माइनस, तो यहाँ पर भी माइनस आ जाएगा और यहाँ पर भी माइनस। बताया था ना कि नीचे जो हो उसको जब ऊपर लेके जाएंगे तो वो क्या हो जाएगा प्लस का माइनस हो जाएगा और माइनस का प्लस हो जाएगा।
अब इनकी सबकी पावर को ऐड कर दो, जो पावर हैं यहाँ पर हमारे पास, इन सबको हम क्या कर दें, ऐड कर दें, तो ऐड कर देंगे अपसाइलन जीरो की विमा हमारे पास आ जाएगी, यानी कि अपसाइलन जीरो की डायमेंशन हमें मिल जाएगी। तो ऐड करें तो यहाँ पर एक दो तीन चार है, घबराना नहीं है, जितना बड़ी प्रॉब्लम होगी उतना ही ईजी आपको देखने को मिलेगा। तो पहले लिख दीजिए एम एल टी और ए, लिख दिया। एम आ रहा है, एल आ रहा है, टी आ रहा है और ए भी आ रहा है। तो एम की पावर है उनको ऐड करो, one plus zero plus zero plus zero, तो एम की पावर वन आ गई। एल की power one plus two three हो गया, प्लस जीरो प्लस जीरो, तो एल की पावर थ्री हो गया। टी की power minus two zero minus one minus one, तो minus two minus one minus three हो गया, माइनस वन माइनस फोर, तो टी की पावर माइनस फोर। ए की पावर यहाँ नहीं जीरो हो गई, यानी कि यहाँ भी ए की पावर जीरो हो गई, यहाँ पर ए की पावर माइनस वन, यहाँ पर ए की पावर माइनस वन, तो minus one minus one minus two. ये किसकी विमा आ गई, ये अपसाइलन जीरो यानी कि निर्वात की विद्युतशीलता की विमा आ गई। अब इनको याद रखें, यदि हम विमाओं को याद रखें तो कितनी विमाएं हम याद रखें, नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पर हमने देखा एक सिस्टम हमने बनाया, हमने पहले आवेश की विमा निकाली। किसकी निकाली, आवेश की। आवेश से पहले हमें धारा की पता थी, क्योंकि वो एक आपकी क्या है, मूलभूत भौतिक राशि में आती है, और सात मूलभूत भौतिक राशियां उनकी ही विमा हमें याद रखनी है, बाकी हम सूत्र की सहायता से निकाल लेते हैं। यहाँ पर पहले आवेश की निकाली, फिर वी की निकाली, विद्युत विभव की, विद्युत क्षेत्र की निकाली, फिर हमने अपसाइलन जीरो निर्वात की विद्युतशीलता की निकाली। अब एक सूत्र है phi equals to Q upon epsilon naught, इसको गाउस का नियम भी कहते हैं, गॉस लॉ भी कहते हैं, ठीक है। ये आवेश है, ये अभी पता लग गया होगा आपका निर्वात की विद्युतशीलता, इसको बोलते हैं विद्युत फ्लक्स। फाई को क्या बोलते हैं, विद्युत फ्लक्स कहते हैं। और ये आपके बारहवीं क्लास में है विद्युत फ्लक्स, जो गाउस का नियम है वो सीनियर क्लास में, उसमें हम डिस्कशन करेंगे जब टॉपिक पे आएंगे तो विद्युत फ्लक्स क्या होता है, कैसे उसको डिफाइन किया जाता है, वो हम आगे जब लेक्चर शुरू होगा तब इसको एक्सप्लेन कर देंगे डिटेल से। यहाँ हम डायमेंशन विमा की ही बात कर रहे हैं, तो उससे हट करके हम नहीं कर रहे। तो यहाँ पर देखिए फाई की विमा हमें निकालनी है, तो क्यू क्या है, आवेश है, तो आवेश की विमा ये लिखी हुई M zero L zero T one A one, ठीक। अपसाइलन जीरो की ये रही, अभी हमने निकाली है, कितनी है, M zero M one L की पावर थ्री, टी की पावर माइनस फोर, ए की पावर माइनस टू। अब वही सिस्टम है, क्या कर दें, इसको ऊपर लेके जाएं, तो अब देखिए माइनस वाला भी आ रहा है यहाँ पर, अभी तक हमने जो यूज किया उसमें प्लस प्लस ही आ रहा था, लेकिन अब क्या आ रहा है, माइनस भी आ रहा है। तो इसको कैसे सोल्व करेंगे, देखिए एम की पावर जीरो, एल की पावर जीरो, टी की पावर वन, ए की पावर वन, इसको ऐसे का ऐसे लिख दिया। अब इसको लिखेंगे तो एम एल T और ए। पहले तो ये लिख लो, यहाँ प्लस है ऊपर जाएगा तो क्या माइनस, तो माइनस वन, यहाँ प्लस ऊपर जा करके माइनस थ्री, यहाँ माइनस ऊपर जा करके क्या हो जाएगा प्लस फोर, ये माइनस तो ऊपर जा करके प्लस, तो प्लस टू। अब इनकी पावर को ऐड कर दो, अब सिंपल हो गया। एम, पहले एम लिख लो, एल लिख लो, टी लिख लो और ए। अब जो पावर है उनको ऐड कर दो, गलती नहीं होगी। एम की पावर जीरो माइनस वन तो क्या आ गया माइनस वन, एल की पावर जीरो माइनस थ्री तो माइनस थ्री, टी की power plus one plus four तो कितना हो गया फाइव, ए की power plus one plus two तो कितना हो गया थ्री। तो ये किसकी विमा आ गई, ये विद्युत फ्लक्स फाई की विमा आ गई। तो ऐसे फॉर्मूले से हम क्या करते हैं, डायमेंशन विमा को सॉल्व करते हैं। आगे देखिए और क्या है, जैसे आपने प्रतिरोध के बारे में पढ़ रखा होगा, क्या पढ़ रखा होगा, प्रतिरोध ओम के नियम में। किसके, ओम के नियम में आपने पढ़ा है प्रतिरोध, विद्युत विभव और धारा के बाद में। तो ओम के नियम के अनुसार आर बराबर क्या होता है, V upon I. क्या होता है, V upon I. तो यहाँ पर आर प्रतिरोध है, रेजिस्टेंस है, V electric potential विद्युत विभव है, I current धारा है। अब हमें आर की विमा निकालनी है, तो आर की विमा निकालने के लिए हमें किसकी विमा लिखनी है, वी की विमा। वी की विमा ऊपर लिखी हुई है, कितनी है, M one L two T minus three A minus one. और करंट की क्या होती है, एम की पावर जीरो, एल की पावर जीरो, टी की पावर जीरो और ए की पावर वन। ये विद्युत धारा की। अब इसको ऊपर लेके जाएंगे तो ऊपर लेके जाएंगे तो सिंपल हो जाएगा, क्या जाएगा, M one L two T minus three A minus one. इसको तो ऐसे कैसे लिख दिया, इसको ऊपर लेके गए तो क्या आएगा, M zero L zero T zero A की पावर माइनस वन हो जाएगी। अब जो घातें हैं, जो पावर हैं, उनको ऐड कर दें, तो एम एल टी ए मैंने लिख दिया। एम की पावर वन प्लस जीरो तो वन हो गया, एल की पावर टू प्लस जीरो तो टू हो गया, टी की पावर माइनस थ्री जीरो तो माइनस थ्री, ए की power minus one minus one तो माइनस टू। ये किसकी विमा आ गई, प्रतिरोध रेजिस्टेंस आर की विमा आ गई। ठीक है, तो इस प्रकार से हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर सूत्र का उपयोग कर रहे हैं और उन सूत्र का उपयोग करते हुए हम विमा सॉल्व कर रहे हैं। अब मैं कुछ आपको प्रॉब्लम दे रहा हूँ, यानी कि कुछ भौतिक राशियां हैं उनके सूत्र वगैरह दे रहा हूँ, उनका उपयोग करना और उनकी विमाएँ खुद अपने आप सॉल्व करना बिना किसी चीटिंग के, चीटिंग नहीं करनी है। और जो आपको बीमा निकालते हो उसको कमेंट्स में आप लिख सकते हो, जिससे आपको पता लग जाएगा, मैं चेक करके आपको बता दूंगा। तो जैसे बी है मैग्नेटिक फील्ड, बी की विमा निकालनी है, तो इसके लिए सूत्र दे रहा हूँ F equals to I L B. तो यहाँ से बी की विमा हमें निकालनी है। बी को क्या बोलते हैं, चुंबकीय क्षेत्र। क्या बोलते हैं, चुंबकीय क्षेत्र। एफ है बल, आई है विद्युत धारा, एल है लंबाई।
बल फोर्स हो गया, करंट धारा हो गई, लेंथ लंबाई, और ये हो गया मैग्नेटिक फील्ड चुंबकीय क्षेत्र, यानी कि बी की विमा निकालनी है। दूसरा है फाई, क्या है फाई, इसको लिखते हैं फाई बी इंटू ए, क्या लिखते हैं बी इंटू ए, इसको बोलते हैं चुंबकीय फ्लक्स। क्या बोलते हैं, अभी हमने पढ़ा फाई, उसको विद्युत फ्लक्स कहा, इसको फाई बी लिख देता हूँ मैं, चुंबकीय फ्लक्स। क्या पढ़ते हैं, चुंबकीय फ्लक्स, और इसका सूत्र है phi B equals to B into A. B है चुंबकीय क्षेत्र, यहाँ से चुंबकीय क्षेत्र निकल जाएगा तो यहाँ रख देंगे, ए है क्षेत्रफल, बी चुंबकीय क्षेत्र, ए क्या हो गया क्षेत्रफल, मैग्नेटिक फील्ड और एरिया। हमें किसकी निकालनी है, चुंबकीय फ्लक्स की डायमेंशन निकालनी है, ठीक है। और दे देता हूं मैं, ये है पोटेंशियल एनर्जी, यू क्या है पोटेंशियल एनर्जी, जिसको लिखते हैं एम जी एच। क्या लिखते हैं एम जी एच। एम द्रव्यमान है, जी गुरुत्वीय त्वरण है, एच ऊंचाई है, तो यू जो स्थितिज ऊर्जा है, क्या है पोटेंशियल एनर्जी, स्थितिज ऊर्जा, उसकी डायमेंशन हमें निकालनी है। ऐसे ही C इक्वल्स टू है Q अपॉन वी, क्या है C equals to Q upon V, जहां पर C को बोलते हैं धारिता, क्या बोलते हैं धारिता, कैपेसिटेंस, Q हो गया चार्ज और V हो गया इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। तो यहाँ पर C की विमा हमें ज्ञात करनी है, किसकी विमा, C की विमा हमें ज्ञात करनी है, ठीक है। तो ये कुछ विमाएं हैं जो आप अपने आप से सॉल्व करोगे और इनका जो रिजल्ट है वो आप कमेंट्स में लिख सकते हो, जिससे आपको रिटर्न में मिल जाएगा कि आपने सही लिखा है या गलत आपका, ठीक है। तो ये हमारा आज का लेक्चर था। अगले लेक्चर में हम विमाओं का उपयोग करते हुए कि एक पद्धति से दूसरी पद्धति में कैसे कन्वर्ट किया जाता है, जैसे एम के एस को सी जी एस में बदलना है, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो तब तक पढ़ते रहिए। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।